सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मैं आप सबका स्वागत करता हूं फर्टिलाइज़र के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। aalu ki kheti part 2 में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑटोमेटिक प्लांटर से आप किस प्रकार बुआई कर सकते हैं, बीज उपचार आपको कौन सी फफूंदनाशक से करना चाहिए, एवं आप जब बुआई कर रहे हो तो लाइनों में कितना डिस्टेंस रखना चाहिए और आप एक एकड़ से कितना उत्पादन निकाल सकते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे कि जब आप बुआई कर रहे हो तो उस समय हमें कितने बीज की ज़रूरत पड़ने वाली है और खरपतवार की रोकथाम के लिए कौन सा हर्बिसाइड बेस्ट रहना चाहिए जो कि हम आलू की फसल पर इस्तेमाल कर सकें। और इसके अलावा यह भी बताएंगे कि आलू की फसल पर पहला स्प्रे कब, कितनी मात्रा का, किस स्टेज पर हमको और हमको कौन-कौन से फफूंदनाशक का स्प्रे करना चाहिए जिससे लेट ब्लाइट हो, अर्ली ब्लाइट हो, स्प्रे के रूप में बड़ा काम कर सके। पूरी जानकारी के लिए दोस्तों लास्ट तक देखिएगा इस वीडियो को। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बुआई के समय हमको कौन सी मात्रा में कितना खाद इस्तेमाल करना है। तो आप बुआई के समय चाहें तो एन पी के बारह बत्तीस सोलह तीन बैग ले सकते हैं, जिस पर नाइट्रोजन बारह परसेंट, फास्फोरस बत्तीस परसेंट और पोटेशियम सोलह परसेंट की मात्रा है। प्रति एकड़ बीज की मात्रा, यदि आप एक एकड़ में आलू की बुआई करते हैं तो आपको एक एकड़ में चौदह से पंद्रह कुंटल के आसपास बीज की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि आपने बीज खरीदा तो आपको बीज उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कॉम्बिनेशन आता है पायराक्लोस्ट्रोबिन और थायोफेनेट मिथाइल फफूंदनाशक आती है। ऐसे कॉम्बिनेशन से आप किसी भी प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं जिस पर आपको टेक्निकल मिल जाए। पायराक्लोस्ट्रोबिन और थायोफेनेट मिथाइल जो कॉम्बिनेशन आता है, जैसे बी ए एस ए कंपनी की झलोरा फफूंदनाशक पर आपको यही टेक्निकल मिल जाता है। यदि फिर भी बायर कंपनी की एमिस्टा फफूंदनाशक बीजों को उपचारित कर सकते हैं। बीज उपचार आपको ज़रूर करना चाहिए, इससे उत्पादन में वृद्धि होती है और जो फफूंदी जनक बीमारियां होती हैं उन पर आपको अच्छा कंट्रोल देखने को मिलता है। तो आपको पच्चीस पच्चीस ग्राम के टुकड़े काट लेने हैं, उसके बाद ही आपको बुआई करना चाहिए। ये ध्यान रखें, ये जो टुकड़े हैं एक टुकड़े पर कम से कम एक से दो आँख होना बहुत ही ज़रूरी है। उन्नतशील किसान, उन्नतशील किस्मों की बात करें तो अर्ली अर्ली मैच्योरिटी वैरायटी है, जैसे कुफरी पुखराज, कुफरी ख्याति जैसे वैरायटी को आप लगा सकते हैं। वहीं लेट मैच्योरिटी वैरायटी की बात करें तो कुफरी बादशाह, एल आर पोटैटो जैसी वैरायटी लगा सकते हैं। यदि प्रोसेसिंग मैच्योरिटी वैरायटी की बात करते करें तो जैसे चिप्सोना एक तथा चिप्सोना तीन। और अब बात करें बुआई करते समय आपको कितना डिस्टेंस सर्वोत्तम जो दूरी है प्लांट से प्लांट के बीच की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर रखना चाहिए और लाइन से लाइन के बीच की दूरी 45 सेंटीमीटर रखना चाहिए और बीज की गहराई 6 से 7 सेंटीमीटर रख सकते हैं। अगले और महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करते हैं खरपतवार। तो आलू की फसल पर आपको जैसे ही बुआई की है आप प्री इमरजेंट हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू बुआई के तुरंत बाद आप खरपतवार नियंत्रण मेट्रीब्यूजन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी सौ ग्राम प्रति एकड़ का 200 लीटर पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही आपने बुआई की है इसके दो से चार घंटे बाद प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं पहले स्प्रे के बारे में कि आलू की फसल में आप कौन-कौन सी कीटनाशक और कौन-कौन सी फफूंदनाशक मिक्स करके स्प्रे करना चाहिए। तो आलू की बुआई से लगभग 25 से 30 दिन के आसपास की होती है तो आपको कार्बनडाजाइम बारह परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट चालीस ग्राम फफूंदनाशक और इसके साथ साथ आप एक कीटनाशक ले सकते हैं। क्लोरोपायरीफॉस पचास परसेंट प्लस साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट ई सी को तीस एम एल, इन दोनों को मिक्स पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर आप स्प्रे कर सक कर देना है। अब हमारी आलू की फसल पर लेट ब्लाइट व अर्ली ब्लाइट हो, इसकी रोकथाम करने के लिए कार्बनडाजाइम प्लस मैनकोजेब शुरुआती अवस्था में बढ़िया काम करने वाली है। आलू की फसल पर यदि आप टाइम टू टाइम न्यूट्रिएंट या पोषक तत्वों की पूर्ति करते हैं एवं रोग आने से पहले ही सपोर्ट के रूप में प्रॉपर स्प्रे करते हैं तो यकीन मानिए आपकी एक एकड़ में 140 से 150 बोरी प्रति एकड़ की दर से उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद किसान भाइयों।